जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। हम लोग इस समय पढ़ रहे हैं Cost Accounting और हमारा चैप्टर चल रहा है UNIT COSTING और सिंगल OUTPUT। मैंने आपको बताया था कि Cost Accounting का ये मेथड ऐसे उत्पादों के लिए प्रयोग, उत्पादों की लागत कैलकुलेट करने के लिए प्रयोग किया जाता है जहां पर किसी एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ गुड्स का प्रोडक्शन किया जा रहा हो। तो आज इसी श्रृंखला में हम लोग देखेंगे ईंट बनाने वाली जो इंडस्ट्रीज हैं, ईंट बनाने वाले जो उद्योग हैं, उनमें एक एक ईंट की लागत कैसे कैलकुलेट की जाती है। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। एग्जाम में तो खैर मैं जो भी बारह प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करने वाला हूं वो सारे ही पूछे जा चुके हैं। कोई भी ऐसा क्वेश्चन हम नहीं करेंगे जो एग्जाम में अभी तक पूछा ना गया हो या आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से वो इम्पोर्टेंट ना हो। मैंने कहा कि मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जाने वाले बारह प्रैक्टिकल प्रॉब्लम अगर आप मेरे साथ लगातार बने रह करके समझ लेते हैं तो फिर कोई एक क्वेश्चन आपका ऐसा नहीं होगा UNIT COSTING और सिंगल OUTPUT में जो आपसे फिर हो ना पाए। और मैंने ये भी आपको बताया है कि अगर जिसका UNIT COSTING और सिंगल OUTPUT क्लियर है उसका फिर टेंडर प्राइस, कोटेशन प्राइस एक ही बात है, और रिकॉन्सिलेशन, ये दोनों चैप्टर अपने आप हो जाएंगे बहुत ही सरलतापूर्वक, बस थोड़े से एफर्ट डालकर, क्योंकि ये दोनों ही चैप्टर नाइन्टी परसेंट बेस्ड करते हैं UNIT COSTING और सिंगल OUTPUT पर। तो चलिए बिना किसी विलंब के हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये सेशन, जहां ब्रिक्स प्रोडक्शन से रिलेटेड हम लोग एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करने वाले हैं। क्वेश्चन का पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel Commerce with Vedshira पे मिल जाएगा और क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। इंफॉर्मेशन है क्वेश्चन में, from the following particulars of a bricks works prepare a cost sheet showing cost per thousand bricks and total cost. देखो ब्रिक्स की जो कॉस्ट होती है वो थाउजेंड में कैलकुलेट करी जाती है, यूनिट्स जो उसकी हैं वो पर यूनिट कैलकुलेट नहीं होती, पर थाउजेंड यूनिट्स कैलकुलेट होती है। जैसे अगर कोई स्लीपर या शूज बनाने वाली कंपनी अपनी कॉस्ट कैलकुलेट करना चाहे तो वो सिंगल शूज या सिंगल स्लीपर की कॉस्ट नहीं कैलकुलेट करेगी, वो पेयर में कैलकुलेट करेगी, क्योंकि वहां सिंगल को कोई मतलब नहीं है। इसी तरीके से जो ईंट का भाव होता है, ईंट का जो रेट होता है वो थाउजेंड में होता है। इस वजह से हमसे थाउजेंड्स पर ये कैलकुलेशन करने को कहा जा रहा है। इंफॉर्मेशन क्या क्या है, wages for of, uh, manufacturing of bricks four lakhs, material में कोल है ट्वेंटी थाउजेंड टन्स एक लाख रुपए का, अदर मटेरियल्स दस हजार का है, royalties two rupees per thousand bricks हैं, डेप्रिसिएशन प्लांट का तीस हजार रुपये है। रिमूवल ऑफ ओवरबर्डन एक रुपये पर एक हजार ब्रिक्स है। वर्क्स ओवरहेड्स आपका twenty percent of, works overheads, ten percent of coal है और office overheads twenty percent of factory cost है। और ब्रिक्स प्रोड्यूस्ड हैं वन करोड़, कितनी? वन करोड़ ब्रिक्स जो है वो मैन्युफैक्चर की गई है। ब्रिक्स सोल्ड नाइन्टी लैक्स, नाइन्टी लैक्स ब्रिक जो है वो सोल्ड करी गई हैं। ओपनिंग स्टॉक ब्रिक्स का जो है वो दस लाख है और जो क्लोजिंग स्टॉक ऑफ ब्रिक्स है वो बीस लाख है। और हमसे क्वेश्चन में ये इंफॉर्मेशन पूछी जा रही है कि इसकी पर थाउजेंड के आधार पर इसकी कॉस्ट बताइए कितनी होगी। तो चलिए हम लोग तैयार करेंगे यहाँ पर cost sheet. Cost sheet for the period ended thirty first December two thousand ten के इसके आधार पर हम लोग पूरा कैलकुलेशन करेंगे। यहाँ पर कॉलम्स देखो, जब हम बनाएंगे वैसे तो कॉस्ट शीट बना रहे हैं तो दो कॉलम होने चाहिए, लेकिन हम लोग तीन तीन कॉलम बनाएंगे। क्यों तीन कॉलम बनाएंगे? क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझाना है ना, इस वजह से। क्यों तीन कॉलम नहीं होंगे तो समझ में नहीं आएगा क्या? नहीं, समझ में आएगा लेकिन डाउट रहेगा, और मैं नहीं चाहता कि आपके पास कोई भी डाउट रह जाए जब हम लोग चैप्टर को ख़त्म करें तब। इस वजह से हम लोग तीन तीन कॉलम बना करके इस क्वेश्चन को सरलतापूर्वक समझने का प्रयास करेंगे। हाँ, मेरा प्रयास ही रहता है और मेरा प्रयास कितना सार्थक है ये आपकी प्रतिक्रियाएं मुझे बता सकती हैं कमेंट बॉक्स में। तो इसलिए अगर आपको चीज़ें समझ में आती हैं तो कमेंट बॉक्स में आकर के अपनी प्रतिक्रियाएं ज़रूर हम तक पहुंचाएं। आपकी प्रतिक्रियाएं मुझे और अधिक मेहनत करने के लिए प्रेरित करती हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे ये, ये पर्टिकुलर्स हो गया, ये टोटल कॉस्ट हो गई। यहाँ पर टोटल कॉस्ट के बाद में कॉस्ट पर थाउजेंड ब्रिक और यहाँ पर total number of ब्रिक्स, और जो मैन्युफैक्चरिंग हुई है वो वन करोड़ ब्रिक्स की हुई है। कितनी? जो आउटपुट है वो वन करोड़ ब्रिक्स का है। ओके, ठीक है। अब देखो मुझे सबसे पहले क्या चाहिए होता है, मटेरियल्स। मटेरियल्स में यहाँ मिट्टी चाहिए होती है और कोल, दोनों दिया हुआ है। कोल लिखा हुआ है बीस हजार टन और ये एक लाख रुपए का है, ठीक। तो टन से हमें मतलब ही नहीं है। कोल कितना दिया हुआ है, एक लाख रुपए का है। इसको वैसे अंदर ही लिख लें ताकि टोटल मटेरियल हम एक साथ बाहर कर लेंगे। और अदर, अदर मटेरियल जो दिया हुआ है वो दस हजार रुपए का है। तो इस तरीके से कुल मिलाकर एक लाख दस हजार रुपए का मटेरियल लग गया। अब देखो इनकी जब कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे तो यहां समझो एक करोड़ ब्रिक्स बनाई गई, कितनी? एक करोड़ ब्रिक्स बनाई गई। हमसे जो कॉस्ट कैलकुलेट करने को कह रहा है वो कह रहा है पर थाउजेंड कॉस्ट बताओ, तो इसको हम थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। अब क्या बचेगा, टेन थाउजेंड। तो हम लोग हर एक वैल्यू को टेन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। ऐसा करने पर मुझे एक हजार ईंट के बारे में पता चलेगा, और अगर मैं एक करोड़ से डिवाइड करता रहा तो मुझे एक ईंट के बारे में पता चलेगा। जबकि क्वेश्चन हमसे कह रहा है आप प्रति एक हजार ईंट की बात करके मुझे बताओ। तो प्रति एक हजार की बात करनी है तो पहले एक करोड़ को एक हजार में कन्वर्ट करो, तो तीन जीरो हटा दिए, अब दस हजार बचा। हम सभी वैल्यू को दस दस हजार से डिवाइड करेंगे, तो एक लाख दस हजार को हमने दस हजार से डिवाइड किया तो ग्यारह रुपये आया। इसका मतलब है कि प्रत्येक एक करोड़ ईंट बना, प्रत्येक एक हजार ईंट बनाने में ग्यारह रुपए का मटेरियल लगता है। ऊपर लिखा भी है कॉस्ट पर थाउजेंड ब्रिक्स, एक हजार ईंट बनाने में ग्यारह रुपए का मटेरियल लगता है। अब इसके बाद में डायरेक्ट वेज, डायरेक्ट वेज कितनी दी है? वेज डायरेक्ट दी है चार लाख रुपए की। अब चार लाख को हम जब दस से डिवाइड, दस हजार से डिवाइड करेंगे तो ये चालीस आ जाएगा। इसके बाद में रॉयल्टी दी हुआ है, रॉयल्टीज, रॉयल्टी कहा two rupees two per thousand bricks, at the rate two rupees per thousand ब्रिक्स। एक हजार ईंट बनाने पर दो रुपए की रॉयल्टी पड़ती है। कितनी? एक हजार ईंट बनाने पर दो रुपए की रॉयल्टी। हम एक करोड़ बना रहे हैं तो एक करोड़ गुणे दो बटे एक हजार कर दो, एक करोड़ गुणे दो ऐसे कर दो, बस हो गया। तीन तीन जीरो क्रॉस हो गए तो ये बीस हजार रुपए की रॉयल्टी पड़ गई। अब बीस हजार को जब दस से डिवाइड कर देंगे दस हजार से, तो ये दो रुपये आ जाएगा। उसके बाद देखो कोई अलग चार्जेस दिए हुए हैं क्या, तो मटेरियल हो गया, कोल हो गया, अदर मटेरियल हो गया, रॉयल्टी हो गया, फिर डायरेक्ट खर्चे सारे खत्म हो गए। अच्छा, इधर अभी हमारा ये डैश चल रहा है, तो इधर हमारा ये तीन और पाँच हो गया, इधर ये तीन और चार एक पाँच। प्राइम कॉस्ट हमारी, प्राइम कॉस्ट पांच लाख तीस हजार रुपए की आई और प्रत्येक एक हजार ईंट बनाने में हमारा तिरपन रुपए डायरेक्ट रूप से खर्च होता है। इसके बाद बात करते हैं फैक्ट्री ओवरहेड्स। अब फैक्ट्री ओवरहेड्स में देखो क्या कहा, सबसे पहले उसने कहा factory overheads ten percent of wage and coal, ten percent of wage and coal. अब वेज कितना है, चार लाख रुपए का है, कोल कितना है, एक लाख रुपए का है, तो चार और एक कितना हो गया, पांच लाख। अब पांच लाख रुपए का दस परसेंट, ये कितना हो गया, पचास हजार। अब पचास हजार को अगर दस हजार से भाग कर रहे हैं तो ये आ रहा है पांच रुपए। उसके बाद में एक वैल्यू दिया गया है depreciation. Depreciation is the part of factory overheads, ये आएगा तीन रुपए। और एक और वैल्यू दी गई है जिसको कहते हैं रिमूवल ऑफ ओवर बर्डन। अब ये रिमूवल ऑफ ओवर बर्डन क्या है, जैसे ईंट के भट्ठे की बात हो रही है तो भट्ठे पे कुछ ईंट के टुकड़े इधर उधर पड़े रहते हैं, तो उनको ठेका दे दिया गया कि एक रुपया पर थाउजेंड ब्रिक्स आपको देंगे, इनको इकट्ठा करके एक जगह रख दीजिएगा आप। तो रिमूवल ऑफ ओवर बर्डन एक रुपये पर के हिसाब से थाउजेंड, मतलब वन करोड़ इंटू वन अपॉन थाउजेंड, ये कितना आएगा, टेन थाउजेंड। और यहाँ पर एक रुपये, यहाँ कितना आएगा, एक रुपये। अब इसका टोटल कर लो तो यहाँ पाँच तीन आठ, आठ एक नौ, नौ और तीन बारह और पाँच और एक छः। इधर ये कितना आएगा, तीन तीन छः एक सात पाँच बारह और ये पाँच और एक छः, छः लाख बीस हजार रुपये। इसको कहेंगे फैक्ट्री कॉस्ट। क्या कहेंगे? ये हमारी फैक्ट्री कॉस्ट हो गई। अब फैक्ट्री कॉस्ट के बाद बात आती है ऑफिस ओवरहेड्स। तो ऑफिस ओवरहेड्स, ऑफिस ओवरहेड्स के लिए देखो कहा गया twenty percent of factory cost, twenty percent of factory cost. अब फैक्ट्री कॉस्ट कितनी है? छह लाख बीस हजार। छह लाख बीस हजार का बीस परसेंट निकाल लो कितना आएगा। तो छह लाख बीस हजार का बीस परसेंट कर लेंगे, ये आ जाएगा छह लाख बीस हजार। छह लाख बीस हजार का बीस परसेंट आएगा एक लाख चौबीस हजार। कितना? एक लाख चौबीस हजार। ओके, अब एक लाख चौबीस हजार को जब हम दस हजार से भाग करेंगे तो ये आएगा बारह पॉइंट चार। ओके, इसको ऐड कर लेंगे तो ये आ गया हमारा चौहत्तर पॉइंट चार और ये हो गया दो दो चार, सात लाख चौवालीस हजार। सात लाख चौवालीस हजार टोटल कॉस्ट है। एक हजार ईंट बनाने में चौहत्तर रुपये चालीस पैसे खर्च होते हैं और इस लागत पर हमारी एक करोड़ ईंट बन करके तैयार हो जाती है। इस कॉस्ट को कहेंगे cost of production. Cost of production के साथ ओपनिंग स्टॉक को ऐड किया जाता है। Opening stock of finish goods. Finish goods कितना है? कंपनी के पास में दस लाख ब्रिक्स का ओपनिंग स्टॉक है, जिनकी लागत कितनी है? पचहत्तर रुपए पर ब्रिक्स है। हमने कहा था हम लोग फिनिश गुड्स में यहां पर कॉस्ट तब लिखेंगे जब क्वेश्चन में कैलकुलेटेड होगी, और अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो नहीं लिखेंगे। क्वेश्चन में ऑलरेडी कैलकुलेटेड है पचहत्तर रुपए पर थाउजेंड ब्रिक्स। तो दस लाख में से तीन जीरो हटाओ तो बचेगा एक हजार गुणे पचहत्तर, तो ये आएगा पचहत्तर हजार। टोटल कर लिया तो अब ईंट हो गई है एक करोड़ दस लाख। टोटल कॉस्ट हो गई है पाँच चार नौ सात सात चौदह, एक सौ उनचास रुपये चालीस पैसे। और यहाँ पर जब इसको हम ऐड कर रहे हैं तो ये चार हजार नहीं चार का है, पाँच चार नौ हजार, नौ हजार सात चार ग्यारह और सात एक आठ, आठ लाख उन्नीस हजार। क्लोजिंग स्टॉक को लेस कर रहे हैं यहाँ से, less closing stock of finish goods. Company के पास 20 लाख ईंट बनी बनाई रखी रह गई जिसको वो बेच नहीं पाए। जब वो बेच नहीं पाए इसको 20 लाख ईंट को, इसकी कॉस्ट क्या, वही 75 रुपए। तो ये कितना हो जाएगा, अब 75 दूना 150 होता है तो ये 1.5 लाख हो जाएगा। कितना, 1.5 लाख। कंपनी के पास भाई ये हटाते 3 जीरो तो 2000 रह जाएगा, 2000 गुणे 75 करेंगे तो 75 दूना 150 होता है और 3 जीरो और लगाएंगे तो 1.5 लाख हो जाएगा। तो ये 1.5 लाख रुपए की ईंट उसके पास रखी है, उसको वो बेच ही नहीं पाए। तो माइनस करो यहां पर, इसका मतलब कि 90 लाख ईंट को बेचा गया। यहां पर माइनस करो तो 74.4 आएगा और यहां पर माइनस करें तो ये 9 आएगा और यहां पर, अ, ग्यारह से, हम्म, ग्यारह से 5 जाएगा तो 6 बचेगा और यहाँ पर 7 से 1 जाएगा तो 6 बचेगा। छः लाख उनहत्तर हजार रुपये आएगी ये कॉस्ट और ये कॉस्ट को हम लोग कहेंगे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। कितने में बेचा गया, कितनी ब्रिक्स बेची गई, तो एड प्रॉफिट, बीच का डिफरेंस प्रॉफिट होगा और यहाँ पर हम लोग सेल्स ले लेते हैं। सेल्स कितनी दी गई है देखो, कंपनी ने पूरी नौ नब्बे लाख ईंट बेच दी है तो यहाँ कुछ नहीं बचा, 90 थी 90 बिक गई। 80 रुपए प्रति थाउजेंड ईंट के हिसाब से बेचा है, 80 रुपए में बेचा ना, हाँ 80 रुपए में बेचा, ठीक। तो नौ अठी बहत्तर, सात लाख बीस हजार रुपए में बिक्री करी है। यहां का डिफरेंस निकालें तो 5 रुपए 60 पैसे आता है और यहां का डिफरेंस निकालें तो ये एक, फिर उसके बाद में 11 से 6 जाएगा तो 5 और 6 से 6 जाएगा तो कुछ नहीं। इक्यावन हजार रुपए का प्रॉफिट मिला कंपनी को। प्रॉफिट कितना मिला, इक्यावन हजार रुपए का प्रॉफिट हुआ। यहां पर नौ ल-, नब्बे लाख ईंट अस्सी रुपए पर थाउजेंड ईंट के हिसाब से बेची, पर, पर थाउजेंड ईंट के हिसाब से बेच दी गई तो सात लाख बीस हजार रुपए में उसकी बिक्री हुई। उसमें से हमने कॉस्ट हटा दिया तो इक्यावन हजार रुपए का प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी को मिल गया है। उम्मीद है आपको सरलतापूर्वक ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। और देखो ये वाला कॉलम हमने इसलिए बनाया था कि आपको ये वाली कैलकुलेशन जो है वो समझ में आ जाए। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो like, comment, share and subscribe करने की जिम्मेदारी आपकी है और मुझे यकीन है कि आप अपनी जिम्मेदारियां जरूर पूरी करेंगे। हम लोग मिलेंगे एक अगले वीडियो में एक और बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।